खुद का घर होना हर किसी का सपना होता है क्योंकि अपना घर तो अपना होता है जी हाँ ऐसे ही एक सपने को मुंबई में रहने वाली एक 15 वर्षिय लर्की ने पूरा कर दिखाया है इस लर्की ने मुंबई जैसे माया नगरी में अपने दम पर अपना घर खड़ीद लिया है इस खबर के बाहर आते ही ये सोसल मीडिया पर लगाता ट्रेंट कर रहा है तो आखिर कौन है ये लड़की पर आपको हम बताएंगे इस वीडियो में की कौन है वो लड़की जिसने अपने सपने को हकीकत में बदल दिया है जिसने महज 15 साल के उमर में मुंबई जैसे महंगे सहर में अपना घर खरीद लिया है जानने के लिए वीडियो को लास तक जरूर देखें जी हाँ हम बात कर रहे हैं 15 वर्सी रूहानी का धवन की जिन्होंने मुंबई में हाल ही में अपना घर खरीद लिया है आप सभी को बता दें कि रूहानी का धवन ने ये घर अपने पैसो से लिया है और वो महज 15 साल की है वैल आपको बता दें कि रूहानी का धवन ये है मुहांबते में पी हुई है घर खरीदने के बाद रूहानिका ने अपने घर के साथ अपनी तस्वीर भी साज़ा की है उन्होंने अपने अंस्टाग्राम हेंडल पर घर की चाबी के साथ अपनी फोटो सेयर करी है फोटो में वो बहुत ही खुश नजर आ रही है साथी घर के कुछ क्लिम्स भी नजर आ रहे हैं और आखिर खुस हो भी क्यों ना मैज 15 साल जैसी उम्र में उन्होंने इतने बर सपने को हकीकत में बदल दिया है आप सभी को बता दें कि रूहानिका ने अपने केरियर के सुरुवात एक बाल कलाकार के रूप में 2012 के टीवी सो मिसेस कौसिक की पांच बहुएं से की थी बाद में वो एकता कपूर के लोक प्रिय धारवाहिक ये हैं मोहबते में अभिने करने चली गई जहां वो रूही भला और पीहू के रूप में दिखाई पड़ी इससे पहले वो सोन इंडिटेन्मेंट टेलिवीजन के लिए मेरी साइम स्रद्धा और सबुरी का हिस्सा थी वेलिस खुसी के मौके पर पोस्ट सेर करते हुए रूहानिका ने कैप्सन में लिखा है कि ये सब बिना परिवार और फैंस के सपोर्ट के बिना नहीं हो सकता था मैं उन सभी का धन्यवाद करना चाहती हूँ जिनों भी मेरा सहीयोग किया है मैं उन चैनल को धन्यवाद करना चाहती हूँ जिनोंने मुझे काम दिया है वेल इस पोस्ट के बाद कई लोगों ने उन्हें बधाईयां भी दी है वेल ऐसे मैं आपका क्या कुछ है कहना हमें कॉमेंट कर जरूर बताएं साथ इसी तमाव अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें